अंतिम शत्रु कौन है? हमारा अंतिम शत्रु। हमारे जीवन में कई प्रकार के शत्रु आते हैं और कभी-कभी हम उसका सामना भी करते हैं, लेकिन अंतिम शत्रु कौन है? वेल, आप जानते हैं जब भी किसी का मौत होता है तो उससे लोग अंतिम शत्रु कहते हैं। अब देखिए ना, आजकल के कोरोना वायरस के समय में जब यह महामारी पूरे पूरे जोर के साथ हमारे भारतवर्ष में, पूरी दुनिया में फैला हुआ है और लाखों लोग उस मौत की नींद में सो गए हैं। रोग, लोग रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, बिलख रहे हैं। ये अंतिम शत्रु है मौत। एक समय था जब हमारा जन्म जन्म हुआ था, हम बड़े खुश थे, लोग बड़े खुश थे, हैं, और मिठाइयाँ बांटी। आपके जन्म के समय, मेरे जन्म के समय लोगों ने मिठाइयाँ बांटी, खुशी, क्योंकि एक मनुष्य इस दुनिया में आया और वो जो मनुष्य बड़ा होता है और धीरे-धीरे आगे चल करके बूढ़ा हो जाता है, उसके परिवार होते हैं और भी बूढ़ा होता है, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ साल वो जीने की कोशिश करता है। उसका शरीर शिथिल हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है, दांत निकल जाते हैं, कई बीमारियाँ उसके चारों तरफ फड़कने लगती हैं। और आजकल के समय में अगर हम केयरफुल नहीं रहे तो कोरोना वायरस की बीमारी भी लग सकती है। ऐसा ना हो कि हम में से किसी को सुनने वाले को ऐसा हो, लेकिन ऐसा हो जाता है। बीमारियां चारों तरफ आती हैं, हम अस्पताल की ओर दौड़ते हैं, हमारे प्यारे लोग हमें अस्पताल ले जाते हैं और कोशिश करते हैं कि ये जिए, किसी तरह से जिए, लेकिन कितने साल, कितने साल? अरे साहब, एक बार मौत तो आनी है, चाहे आप सौ साल भी पार कर लें, मौत आनी ही है। ये हमारा अंतिम शत्रु मौत है, मृत्यु है। अब ये बड़ा मिस्टीरियस है, बड़ा इसमें भेद है कि यार लोग आते हैं और चले जाते हैं, अब कहाँ जाते हैं? अलग-अलग थ्योरीज हैं, अलग-अलग विचारधाराएं हैं कि लोग कहाँ निकल जाते हैं। एक पुराना गाना भी है कि जाने वाले पता नहीं कहाँ चले जाते हैं, ना कोई चिट्ठी ना कोई पत्री भेजते हैं, कहाँ गए इस दुनिया से, कहाँ चले जाते हैं। अंतिम शत्रु मौत हमसे, हमारे प्रियों से, हमारे लव्ड वन से जुदा करता है। कितने दुख की बात है। स्वाभाविक है कि हमें दुख होता है और हम रोते हैं, बिलखते हैं। क्या करें, कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि मौत हर एक के जीवन में आती है, चाहे आप हो या हम हो, एक न एक दिन यहां से निकलना है। अब ये जो अंतिम शत्रु है, इसके बारे में थोड़ा सा हम देखेंगे परमेश्वर के वचन में कि आखिर ये अंतिम शत्रु आया तो आया कहाँ से, इसका ओरिजिन, इसका सोर्स, इसका शुरुआत कहाँ से हुआ। हम देखते हैं कि इसका शुरुआत हुआ आदम और हवा से हुआ, जब परमेश्वर ने वो कर्स दिया, वो श्राप दिया, जिस दिन तू खाएगा तो मरेगा, और वही हुआ। हम ये बात पढ़ते हैं रोमियो की किताब उसका पाँच अध्याय बारह पद, मैं आपके लिए पढ़ूँगा। रोमियो उसका पाँच अध्याय बारह पद। इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया और पाप के द्वारा मृत्यु आई, और इसी रीति से मृत्यु सब लोगों में, सब मनुष्यों में फैल गई, क्योंकि सबने पाप किया। आपने और मैंने, हम सबों ने पाप किया। एंड सो इसका जो रीजन है, इसका जो कारण है, ये अंतिम शत्रु, ये पाप है। जी हाँ, तो एक समय जब हमारा जन्म हुआ, एक समय है जब हम यहाँ से चले जाएँगे, है कि नहीं। एक और पद मैं आपके लिए पढ़ूँगा, वो पाया जाता है रोमियो उसका छठवां अध्याय और उसका तेईस पद। देखिए वहाँ पर क्या लिखा हुआ है। यहाँ लिखा हुआ है, क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, मौत है। ऑफ कोर्स प्रभु परमेश्वर का वरदान प्रभु यीशु मसीह में अनंत जीवन है, वो तो अभी हम बात करेंगे इसके बारे में। लेकिन एक गुड न्यूज़ भी है साथ साथ, बैड न्यूज़ तो जुड़ा ही जुड़ा है, गुड न्यूज़ भी है कि मौत तो है पाप का आ, जो मजदूरी, लेकिन प्रभु यीशु मसीह में जो वरदान, जो गिफ्ट परमेश्वर हमें इनाम के रूप में देता है, वो अनंत जीवन है, आ, हमेशा हमेशा के लिए प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने के द्वारा। तो अंतिम शत्रु जो मौत है, उसको तो विजय प्राप्त, उसके ऊपर विजय प्राप्त करनी बहुत जरूरी है। अब ये विजय प्राप्त किसने किया, किसने किया? अब आप देखिए उदाहरण के रूप में अभी कोरोना वायरस सब जगह चल रहा है, लोगों को बस ये गुड न्यूज़ सुनने की इच्छा है कि भाई वो वैक्सीन कब आएगा, कब वो वैक्सीन आएगा, कब हम लगाएँगे ताकि ये वायरस जो है हमें न लगे और हम मौत से भिड़ जाएँ। नहीं, अभी तक तो आया नहीं, लेकिन वैज्ञानिक लोग कोशिश कर रहे हैं। उसी प्रकार वैज्ञानिक लोग ये भी कोशिश कर रहे हैं भाई किस तरह से मौत पर विजय प्राप्त करें, लेकिन कर ही नहीं सकते क्योंकि हमारा ये शरीर कमज़ोर होता चला जाता है और उसके बाद हम अंतिम शत्रु के हाथ में सौंप दिए जाते हैं, मौत, है ना। लेकिन गुड न्यूज़ है मेरे प्रियो, एक शुभ संदेश, शुभ संदेश ये है कि हमारे प्रभु यीशु मसीह ने इस मौत पर विजय प्राप्त की।
उस शत्रु पर जो अंतिम शत्रु है हमारे पूरे जीवन काल का, मौत, उस पर उसने विजय प्राप्त की। मैं ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये परमेश्वर का वचन उसमें लिखा हुआ है। मैं आपके लिए पढ़ूंगा पहला कुरिन्थियों और उसका पंद्रहवां अध्याय और छब्बीस पद। पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय और छब्बीस पद, सुनिए क्या लिखा हुआ है। सबसे अंतिम बैरी जो नाश किया जाएगा वो मौत है। सबसे अंतिम बैरी, अंतिम शत्रु जो है वो क्या है? नाश किया जाएगा। और वो कौन नाश किया जाएगा? मौत। वो मौत है, वो नाश किया जाएगा। अब इसको नाश करने वाला कौन है? प्रभु यीशु मसीह है। रोमियो की पत्री मैं आपके लिए पढ़ूंगा जो गुड न्यूज के रूप में है। रोमियो उसका छह अध्याय और उसका नौ और दस पद। छह अध्याय नौ और दस पद। सुनिए परमेश्वर का वचन क्या सटीक रूप से आपके लिए और मेरे लिए एक शुभ संदेश देता है, क्योंकि हम जानते हैं कि मसीह अर्थात यीशु मसीह मरे हुओं में से जी उठा और फिर कभी नहीं मरेगा। मृत्यु उस पर प्रभुता नहीं करती। देखिए, उसने मृत्यु को फाड़ करके निकल आया, कब्र में से वो निकल आया। हाँ, वो मरा था, बलिदान हुआ हमारे पापों के लिए, उसमें बिल्कुल सही बात है, लेकिन उस मौत पर उसने विजय प्राप्त की और उसने मृत्यु को पार करके जीवित हो गया। दसवें पद में लिखा हुआ है, क्योंकि वह जो मर गया तो पाप के लिए एक ही बार मरा, परंतु जो जीवित है तो परमेश्वर के लिए जीवित है। क्या बात है, क्या बात है। ऐसे ही तुम भी अपने आप को पाप के लिए तो मरा, परंतु परमेश्वर के लिए मसीह यीशु में क्या समझो? जीवित समझो। तो यह है अंतिम शत्रु का खल्लास, खत्म, टाटा बाय बाय। उन लोगों के लिए ये ध्यान रखिए, उन लोगों के लिए जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं। हालांकि गुड न्यूज सबों के लिए है, लेकिन जो इसका इस वरदान को लेना मांगते हैं उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है। मेरी आशा है कि हमारे सुनने वालों ने प्रभु यीशु मसीह को अपना जीवन दिया है या नहीं दिया तो आज ही मौका है, इसी समय विश्वास के द्वारा प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करें कि वो आपके लिए मारा गया, गाड़ा गया, बलिदान हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और एक दिन आने वाला है। या हम अगर चले गए यहां से तो हमेशा हमेशा अनंत जीवन में रहेंगे। क्यों? क्योंकि मौत पर प्रभु यीशु मसीह ने, उस अंतिम शत्रु पर प्रभु यीशु मसीह ने विजय प्राप्त कर ली। पूर्ण विराम। जी हाँ, मैं आपके लिए और कुछ पदों को पढ़ूंगा ताकि परमेश्वर का वचन आपसे बात करे। पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय बीस से बाईस। पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय बीस से बाईस, क्या लिखा हुआ है?
परंतु सचमुच मसीह मुर्दों में से जी उठा, हालेलुया, और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ। क्योंकि जब मनुष्य के द्वारा मृत्यु आई, अर्थात जो आदम के द्वारा मृत्यु आई, तो मनुष्य ही के द्वारा मरे हुओं का पुनरुत्थान भी आया। हाँ, जैसे आदम में सब मरते हैं, वैसा ही मसीह में सब जिलाए जाएँगे। क्या बात है, क्या बात है, बिल्कुल सही बात है। बड़े सटीक रूप से परमेश्वर का वचन यहाँ पर लिखता है, कहता है कि जैसे आदम में हम सब मर गए, मौत अंतिम शत्रु, हाय हाय क्या होगा, अनंत काल के लिए हम चले जाएँगे नरक में। नहीं, लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने उस मौत पर विजय प्राप्त की पहले जी उठने के द्वारा, और वो अब हम सबों के लिए नेवता के रूप में, अरे साहब वरदान के रूप में प्रभु यीशु मसीह हमको, आपको और मुझको देना चाहता है, और यही आशा है। अब जब भी आपने देखा होगा, जब भी कोई मौत किसी परिवार में होती है, सगे संबंधी, फ्रेंड्स या जो भी हैं, तो क्या होता है? दुख होता है, लोग बिलखते हैं, रोते हैं। क्यों? क्योंकि जिससे हम प्यार करते थे वो चला गया, वो कभी वापस नहीं आएगा। चलो कोई अगर बीमार हो के अस्पताल में चला गया, आशा तो रहती है ना कि भाई एक दिन आएगा ठीक होकर के। अब तो कोई आशा ही नहीं है, वो अंतिम शत्रु है, वो गया तो गया। हाँ, डॉक्टर ने डिक्लेयर कर दिया, he is no more, he died, वो मर गया। तो नेचुरली स्वाभाविक है कि दुख होता है, लेकिन विश्वासियों के लिए इसमें ये दुख के लिए कोई जगह ही नहीं है। हाँ, मैं नहीं बोल रहा हूं कि हम दुखित नहीं होते हैं, विश्वासी भाई होता है, लेकिन हम उन अविश्वासियों के समान नहीं जिनके पास कोई आशा ही नहीं कि एक दिन हम मिलेंगे, क्योंकि अनंत जीवन तो वेट कर रहा ना, यही तो बात है नहीं। अनंत जीवन हम सबों के लिए वेट कर रहा। मैं आपके लिए और एक पर्टिकुलर पैसेज पढ़ना मांगूँगा जिससे कि ये पता पड़े कि किस प्रकार पौलुस प्रेरित ने क्या किया, उपहास उड़ाया मौत का। सुनिए, आप भी सुन लीजिए। पहला कुरिन्थियों पंद्रहवां अध्याय और उसका चौवन और पचपन पद। सुनिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। और जब यह नाशवान अविनाशी को पहन लेगा और यह मरणहार अमरता को पहन लेगा, तब वह वचन जो लिखा है पूरा हो जाएगा, जय ने मृत्यु को निगल लिया, हे मृत्यु तेरा तेरी जय कहाँ रही। ये देखिए बड़े उससे बोल रहा है पौलुस, हे मौत कहाँ है भैया, कहाँ है, तू तो मर गया, मौत अब तेरा कोई अधिकार नहीं। यही लिखा, हे मृत्यु तेरी जय कहाँ रही, हे मृत्यु तेरा डंक कहाँ रहा। अब तो किसी को नहीं डस सकता, विशेष करके जो विश्वासी है उनको नहीं डस सकता, मौत नहीं ला सकता। क्यों? प्रभु यीशु मसीह ने मौत पर विजय प्राप्त कर ली। तो एक प्रकार का खिल्ली उड़ा रहा है, हालाँकि बहुत गंभीर है, लेकिन बड़े खुशी के साथ पौलुस यहाँ पर लिखता है। फिर लिखा हुआ है 56 छप्पन में, मृत्यु का डंक पाप है और पाप का बल व्यवस्था है, परंतु परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें जयवंत करता है, हमें जयवंत करते हुए फिरता है। आपका नाम लेकर के बोले, मेरा नाम लेकर के बोले, अरे साहब वो जीवित है, मर गया शारीरिक रूप से, लेकिन आत्मिक रूप से तो जीवित ही जीवित है। ये है हम देखते हैं यहाँ पर। इसलिए हे मेरे प्रियो, दृढ़ और अटल रहो और प्रभु के काम में सर्वदा बढ़ते जाओ, क्योंकि यह जानते हो कि तुम्हारा परिश्रम प्रभु में व्यर्थ नहीं है। ये बात है यहाँ पर। तो हम प्रियो यहाँ पर देखते हैं कि जो पहला कुरिन्थियों वो पूरा, आ, पहला कुरिन्थियों पंद्रह पूरा पुनरुत्थान के विषय में, एक आशा के विषय में है, क्योंकि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा। देखिए क्रिसमस बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ। गुड फ्राइडे भी बहुत इंपॉर्टेंट त्यौहार है जिसमें प्रभु यीशु मसीह आपके मेरे लिए बलिदान हुए, क्रूस पर चढ़ाए गए। लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट है ईस्टर या यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठना, क्योंकि फिर वही आशा हमें देती है ना कि मौत के बाद अनंत जीवन हमारे लिए प्रभु यीशु मसीह तैयार रखता है। अब देखिए ना, जब यीशु मसीह आएँगे तो क्या लिखा हुआ है, पहला थेसलोनिकियों मैं आपके लिए पढ़ूँगा, उसका चार अध्याय, पहला थेसलोनियों उसका चार अध्याय, और उसके बाद आ, मैं पढ़ूँगा चार के बाद कि चौदह पद से, क्योंकि यदि हम विश्वास करते हैं, सुनिए, क्योंकि यदि हम विश्वास करते हैं कि यीशु मरा और जी भी उठा, तो वैसे ही मसीह परमेश्वर उन्हें भी जो यीशु में सो गए हैं उसी के साथ ले आएगा। वो लेने आ रहा है, प्रभु यीशु मसीह हमें लेने आ रहे हैं, क्योंकि हम प्रभु के वचन के अनुसार तुमसे यह कहते हैं कि हम जो जीवित हैं और प्रभु के आने तक बचे रहेंगे तो सोए हुए में से किसी से आगे ना बढ़ेंगे। क्यों? सोलहवां पद, क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा, उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूंकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे। हालेलुया। अरे साहब, ये है अंतिम शत्रु पर विजय, हम जीवित हो उठेंगे।
और तो जो मसीह में सोए हैं, पहले मरे हैं, वे पहले जी उठेंगे, तब हम जो जीवित हैं, सत्रहवां पद, तो हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ, प्रभु यीशु मसीह के साथ बादलों पर उठा लिए जाएँगे कि हवा में प्रभु से मिलें और, और इस रीति से हम सदा सदा प्रभु के साथ रहेंगे। इसलिए इन बातों से एक दूसरे को क्या दिया करो? शांति दिया करो, शांति दिया करो। मैं कई बार जब भी फ्यूनरल सर्विस में जाता हूँ, जब आ, कि कोई हमारा प्रभु में भाई या बहन या रिलेटिव जो प्रभु पर विश्वास करते थे इस दुनिया से जाते थे, जाते हैं, तो मैं थोड़ा सा देखता हूँ चारों तरफ कब्र के ऊपर क्या क्या लिखा हुआ है। लिखा रहता है, कोई अच्छी अच्छी बातें लिखी रहती, बाइबल के पद लिखे रहते हैं। एक जगह मुझे याद है जहाँ पर लिखा हुआ था, मेरे ख्याल में वो विश्वासी का कब्र होगा, लिखा था not good bye but good night. Not good bye, good bye कब बोलते हैं? हम नहीं मिलेंगे। गुड नाइट कब बोलते हैं? हम मिलेंगे भैया सवेरे, तभी तो गुड नाइट। जब गुड नाइट बोल रहे हैं तो गुड मॉर्निंग तो होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि गुड नाइट के बाद गुड मॉर्निंग है। हम सब प्रभु में जिलाए जाएँगे। बड़ा अच्छा ये लिखा हुआ, मुझे बड़ा अच्छा लगा ये देख करके ऐसी कई चीजें। तो वापस हम आते हैं यहाँ पर परमेश्वर के वचन में कि हम जिलाए जाएँगे, अनंत जीवन हमारा है। यदि सुनने वालों में से कोई ऐसा है जो अभी तक प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास नहीं किया, अगर आप प्रभु यीशु मसीह का तिरस्कार करेंगे तो ये बहुत बैड न्यूज होगा, बैड न्यूज होगा। लेकिन अगर विश्वास करते हैं, अरे साहब, जीवन दान, गुड न्यूज। अभी आपको पता है वैक्सीन का इंतजार हो रहा है कोरोना वायरस का, अभी तक कोई वैक्सीन आई ही नहीं, चार पांच महीने बीत गए। साइंटिस्ट लोग लगे हुए हैं कि भाई कोई ऐसा वैक्सीन आ जाए जिससे कि लोगों का जीवन बचे और ये कोरोना वायरस से मुक्ति मिले। लेकिन अभी तक सब गुड न्यूज़, उस दिन बड़ा गुड न्यूज़ होगा, बड़े बड़े छप के पेपर में आएगा वैक्सीन मिल गया। अरे साहब, लोग पैसे देने के लिए तैयार होंगे, जितना पैसा मांगो। उससे भी ज़्यादा, शारीरिक जीवन से भी ज़्यादा अनंत जीवन के लिए प्रभु यीशु मसीह हमें देने के लिए तैयार है। फ्री में यार, फ्री में, बस लेना है विश्वास से। ये उसका अनुग्रह है कि वो हमें जीवन देगा। एक और बात मैं आपके सामने रखना मांगता हूं, स्वर्ग में क्या होगा? क्या वहां मौत है? <laughs> बीमारी है? हैं? देखिए क्या लिखा हुआ है, प्रकाशित वाक्य उसका 21 अध्याय और उसका 4 पद।
बहुत अच्छा पद है ये, आशा देने वाला पद है, आ, हमें सांत्वना देने वाला पद है। विश्वासियों के लिए तो भैया यही है और कुछ नहीं, यही है, क्योंकि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, हम भी जीवित रहेंगे। सुनिए क्या लिखा हुआ है, प्रकाशित वाक्य उसका 21 अध्याय 4 पद, और वह उनके आंखों से सब आंसू पोंछ डालेगा। आंसू, दुख के आंसू, आनंद के आंसू, परमेश्वर जानता है, पोंछ डालेगा। इसके बाद मृत्यु न रहेगी। हालेलुया। कोई मृत्यु नहीं, कोई अस्पताल नहीं, कोई कोरोना वायरस नहीं, कोई ये तामझाम नहीं, हाँ, कोई मृत्यु नहीं रहेगी, और न शोक, न विलाप, न पीड़ा, क्योंकि पहली बातें जाती रही। यह है हमारा अंतिम पड़ाव, स्वर्ग। ये हमारा अंतिम शत्रु जो मौत है ना, उसको प्रभु यीशु मसीह ने खत्म कर दिया क्रूस पर, ठोक दिया, कील से ठोक दिया, बस वहीं रहो तुम, हैं, क्योंकि अब मैं जीवित हूं। लिखा हुआ है एक जगह प्रभु यीशु मसीह ने कहा, तो, आ, क्योंकि मैं जीवित हूं तुम भी जीवित रहोगे। I live therefore you will also live. ये आपके लिए और हमारे लिए बड़ा न्योता वाली बात है, खुशखबरी है। सो मेरे मित्रों, मेरे भाई बहनों, मेरी तो यही आशा है कि आप, आ, प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं और अंतिम जो शत्रु है आपके लिए वो मौत मर गया है, और, आ, हम एक दिन मिलेंगे। हालांकि हम अभी आप लोगों से, कई लोगों से नहीं मिले, लेकिन ऊपर स्वर्ग में तो मिलेंगे ही मिलेंगे भाई, हैं। क्या जबरदस्त बाजा गाजा खुशी का माहौल हुआ। क्यों? क्योंकि अंतिम शत्रु मारा गया क्रूस पर, और यीशु मसीह जीवित है तो हम भी जीवित रहेंगे। प्रभु यीशु मसीह स्वर्ग में होंगे, पवित्र आत्मा स्वर्ग में होंगे, प-, परमेश्वर पिता स्वर्ग में होंगे, और क्या है, और वो हमेशा हमेशा उसके साथ, आ, हम जीवन बिताएंगे। लेकिन जिन्होंने अभी तक विश्वास नहीं किया, अभी मौका है, प्रभु यीशु मसीह को विश्वास के द्वारा पश्चाताप करके उसको ग्रहण करिए, नहीं तो this will be a bad news. मेरी आशा है कि आप सुनने वालों जो विश्वासी नहीं है, अभी इसी समय प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में उद्धार करता प्रभु करके ग्रहण कर लीजिए और वो मौत जो है उस पर विजय प्राप्त करिए। ये सबसे बड़ा गुड न्यूज है। परमेश्वर आपकी इसमें अगुवाई करे।